Hello students, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Class 7 English की Poem the shed. तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। There is a shed at the bottom of our garden with a spider's web hanging across the door. तो जो ये पोएम है, इस पोएम में, इस, इस स्टैंजा में जो पोएट है वो ये बोलते हैं, वो कहते हैं कि जो उनके गार्डन है उसके बिल्कुल नीचे वाली साइड में बॉटम में एक शेड है। शेड वो होती है, मान लो कि आपने चार डंडे लगा दिए, उसके ऊपर आपने एक छत सी बना ली छोटी सी, उसको शेड बोलते हैं, ठीक है। तो पोइट बोलते हैं उनके बॉटम में एक शेड है और उस शेड में क्या है, उस शेड में एक स्पाइडर का वेब है, मकड़े का जाला है, ठीक है। उसके डोर के पास जो लटक रहा है, जो उसके डोर के पास लटक रहा है, उसके दरवाजे के पास the hinges are rusty and creak in the wind. The hinges are rusty and creak in the wind. When I am in bed I lie and listen, I open the door one day. तो जो पोएट है वो अब ये बोलते हैं कि जो हिंजेस है, जो हिंजेस है, हिंजेस उनको बोलते हैं, मान लो कि जो दरवाज़ों पे, दरवाज़ों के साइड में कब्ज होते हैं ना, उनको हिंजेस कहते हैं, जिससे दरवाज़ा बंद होता है उनको क्या कहते हैं, उनको कहते हैं हिंजेस। हाँ, और रस्टी, रस्टी को बोलते हैं जिस पे जंग लग गया हो, ठीक है, उसको रस्टी बोलते हैं। तो जो हिंजेस हैं उस डोर के, उन पे जंग लग गया है और क्रीक सी आवाज़ आ रही है। You know कैसी आवाज़ आ रही है, क्रीक सी आवाज़ आ रही है। क्रीक का मतलब होता है चर चर आवाज़ करना, जिसे दरवाज़ा करता है ना चर चर आवाज़, वैसी आवाज़ आ रही है। जब उनमें हवा चलती है और वो बोलते हैं, जब उनमें हवा चलती है तो क्रीक सी आवाज़ आती है, ठीक है। और वो बोलते हैं कि मैं अपने बेड पे लेटा सोच रहा हूँ, वो बोलते हैं कि मैं अपने बेड पे लेटा सोच रहा हूँ और सोचता हूँ कि मैं, कि मैं उस डोर को ज़रूर ओपन करूँगा। I open that door one day, ठीक है। वो सोचते हैं कि मैं वो उस डोर को ज़रूर एक दिन ओपन करूँगा। तो चलो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेंजा की तरफ। तो ये है हमारा नेक्स्ट स्टेंजा, तो इसको पढ़ते हैं, अब हम इसको रीड करते हैं। There is a dusty old window around at the side with three cracked panes of glasses. तो जो पोएट है वो ये बोलते हैं कि वहाँ पे जो है एक बहुत ही डस्टी ओल्ड विंडो है, उसके अराउंड द साइड, जो दरवाज़ा है उसके साइड में, जो दरवाज़ा है उसके साइड में खिड़की है, उसमें तीन क्रैक्ड पेन्स ऑफ ग्लासेस लगे हुए हैं, ठीक है। उसमें क्या लगे हुए हैं, तीन क्रैक्ड पेन्स ऑफ ग्लासेस लगे हुए हैं। तो वो जो है वो टूटे टूटे हुए हैं, ठीक है, वो क्या है कि वो टूटे हुए हैं, टूटे हुए हैं। आई ऑफ्टन, उसके बाद नेक्स्ट पैसेज पढ़ते हैं। I often think there is a something staring at me each time that I pass. I peep through the window one day. तो अब जो पोइट है वो ये बोलते हैं कि पोइट को हमेशा लगता है कि कोई उनसे घूर रहा है, ठीक है, क्या कर रहा है, उन्हें कोई घूर रहा है। स्टेयरिंग का मतलब होता है घूरना, तो उनको ऐसा लगता है कि कोई उन्हें क्या कर रहा है, घूर रहा है। Each time that I pass I will peep through that window one day. तो हर टाइम जब भी मैं वहाँ से निकलता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि कोई मुझे घूर रहा है। तो वो पोइट बोलते हैं कि मैं वहाँ पर एक दिन झाँक कर ज़रूर देखूँगा, ठीक है। My brother says there is ghost in the shed who hides under the rotten floorboards, ठीक है। तो उनके जो पोइट का जो भाई है, जो पोइट का भाई है वो बोलते हैं, वो बोलते हैं कि वहाँ पर एक भूत है उस शेड में, जो वो शेड है वहाँ पे क्या है, वहाँ पे एक भूत है और जो भूत है वो छुपा रहता है रॉटन फ्लोर बोर्ड्स के नीचे, ठीक है। वो भूत वहाँ पे छुपा रहता है। And if I never dare, and if I never dare to set foot inside, I'll jump out and chop off my head, but I'll take a peek one day. ठीक है, तो अब वो बोलते हैं कि, और क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं और वहाँ पे जो हिम्मत भी नहीं करनी, और वहाँ पे जो, जो है हिम्मत भी नहीं करनी चाहिए अपने पैर रखने की, क्योंकि अगर मैं ऐसा करूँगा तो एकदम से वो भूत जंप करके आ जाएगा और मेरी गर्दन को चॉप कर देगा, मेरी गर्दन को क्या कर देगा, चॉप कर देगा, चॉप ऑफ माय हेड, ठीक है। उसके बाद पर फिर से वे सोचते हैं कि मैं पीक ज़रूर करूँगा, मतलब एक बार झाँक कर वहाँ पे ज़रूर देखूँगा, ठीक है। I know that there is not really a ghost. My brother tells lies to keep the shed for his den. तो वो बोलते हैं, जो पोएट है वो सोचता है कि वहाँ पे कोई भूत वूत नहीं है, ठीक है, वहाँ पे क्या कोई भूत वूत नहीं है, मेरा भाई जो है वो मुझसे झूठ बोलता है ताकि उस शेड को वो अपना ठिकाना बना सके, ठीक है। वो बोलते हैं कि मेरा भाई झूठ बोल रहा है, वहाँ पे कोई भूत वूत नहीं है, ताकि वो अपने उस शेड को अपना क्या बना सके, ठिकाना बना सके। There is not anyone staring or making strange noises and the spider has gone from his web. Since I don't know when, I'll go into the shed one day soon, but not just yet. तो यहाँ पे जो पोएट है वो सोचता है कि अब तो कोई, कोई भी वहाँ से नहीं देख रहा है, कोई भी वहाँ नहीं है, ना कोई वहाँ से देख रहा है और ना ही कोई स्ट्रेंज नॉइज़ आ रही है, और जो स्पाइडर है, जो मकड़ी है, वो भी वहाँ से चली गई है, मगर मुझे नहीं पता कि वो कब गई है, पर एक दिन मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा।
आज नहीं, मगर आज नहीं, लेकिन कभी तो कभी कभी ना कभी तो मैं एक दिन वहाँ पे ज़रूर जाऊँगा, बट नॉट जस्ट येट। ठीक है, तो हमारी जो पोएम है वो यहाँ पे ख़त्म हो गई है, कंप्लीट हो गई है। तो जो इनके पोएट हैं, जो पोएम के, इस पोएम के पोएट हैं वो है फ्रैंक फ्लाइन। इनका नाम आप याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। तो बस thank you so much guys for watching the video, and if you like the video then please do share and subscribe to my channel as well.